राम की नगरी अयोध्या के दर्शन और उसकी भव्यता को अब आप आसमान से भी निहार सकेंगे। जी हाँ, ये बिल्कुल सत्य है। उत्तर प्रदेश सरकार के पर्यटन व संस्कृति विभाग ने अयोध्या दर्शन के लिए Helicopter सेवा की शुरुआत की है। इसे आज पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर शुरू कर दिया गया, यानी कि अब आप अयोध्या में Helicopter में बैठकर भी आसमान से भगवान श्री राम की जन्मस्थली को के साथ साथ हनुमानगढ़ी, कनक भवन और दशरथ महल जैसे तमाम ऐतिहासिक और पौराणिक स्थानों और मंदिरों को देख सकेंगे। इतना ही नहीं, पवित्र सरयू नदी आसमान से कैसे दिखती है और इसे आप हवा में उड़कर आराम से कैसे निहार सकते हैं, इसके लिए प्रति व्यक्ति को तीन हजार रुपए किराया देना होगा। इस मुद्दे पर हमारे संवाददाता अनूप त्रिपाठी ने उत्तर प्रदेश के पर्यटन व संस्कृति विभाग के मंत्री जयवीर सिंह से खास बातचीत की।
पर्यटन को और बेहतर बनाने के लिए आज से Helicopter सेवा शुरू हो गई है। अयोध्या में Helicopter से अब लोग दर्शन कर सकेंगे, जितने देशी विदेशी श्रद्धालु होंगे। खैर, क्या खास सुविधाएँ शुरू हुई हैं, इस पर बातचीत के लिए हमारे साथ हैं उत्तर प्रदेश सरकार के पर्यटन एवं संस्कृति मंत्री जयवीर सिंह। सर, Helicopter सेवा आज से शुरू हो गई है, क्या क्या सुविधाएँ वहां पर मिलेंगी अब श्रद्धालुओं को?
देखिए, हेरिटेज एविएशन कंपनी के और हमारे पर्यटन निगम के बीच में एमओयू साइन होने के बाद आज से Helicopter सेवा पंद्रह दिन के ट्रायल पे प्रथम चरण में शुरू हुई है। वो अपना लाभ हान गुणा भाग सब देखेंगे, लेकिन जो सेवा शुरू हुई है वो तीन हजार रुपये में पूरा राम मंदिर और राम मंदिर के आसपास अयोध्या के जितने भी दर्शनीय स्थल हैं उन सबका पूरा भ्रमण कराने का काम Helicopter करेगा और ये बड़ा सुगम होगा, लोगों के लिए आकर्षण का भी केंद्र रहेगा। और Helicopter के माध्यम से Tourism को बढ़ावा देने के लिए तमाम सेवा करने का काम पहले से ही प्रदेश सरकार ने निर्णय लिया है। छह हेलीपोर्ट बनाने का निर्णय लिया, जिसमें से गोवर्धन और आगरा दोनों अंतिम चरण में, मुझे लगता है पाँच छह महीने में वहां से भी सेवा शुरू हो जाएंगी। उसके अलावा हमें अपना जो कुंभ आने वाला है उससे पहले संगम तट पर भी हम शुरू करेंगे, नैमिषारण्य में शुरू करेंगे, वाराणसी में शुरू करेंगे, लखनऊ में अपना जो रमाबाई अंबेडकर मैदान के सामने वाला छोटा वाला मैदान है वहां से शुरू करेंगे। इस तरह की हमारा प्रयास है कि लोगों को आवागमन में by air connectivity, road connectivity के माध्यम से और वाटर कनेक्टिविटी के माध्यम से भी हम सेवा देने का काम करें। वाटर कनेक्टिविटी के माध्यम से काशी में पहली क्रूज से सेवा शुरू हुई है। शीघ्र ही हम लोग आगरा में मथुरा से लेकर गोकुल तक की चौदह किलोमीटर की यात्रा क्रूज से शुरू कराने का काम करेंगे।
रोड कनेक्टिविटी के मामले में जितने भी हमारे पर्यटन स्थल हैं, जहाँ टू वे कनेक्टिविटी है, सिंगल वे है, वहाँ जरूरत अगर महसूस होगी तो टू वे कराएँगे, जहाँ जरूरत होगी फोर वे कराएँगे, उसको हम लोग जोड़ने का काम करेंगे। और अयोध्या में जिस तरीके से भगवान राम का मंदिर लोकार्पित होने से पहले, मतलब जनवरी 2024 से पहले पहले हम लोग एयर कनेक्टिविटी देने का काम किया है। हम लोग छह जो प्रवेश द्वार हैं वहाँ पे भी प्रवेश द्वारों का मतलब ये होगा कि वहाँ सारी वो सुविधाएँ जो पर्यटक के लिए आवश्यक हैं, उसकी गाड़ी की पार्किंग, उसको ठहरने की व्यवस्था, उसके लिए सारी जन सुविधाएँ, उसके खाने पीने की सुविधाएँ के रूप में, उसके लिए डीजल पेट्रोल की भी सुविधाएँ, सारी व्यवस्थाएँ छह एंट्री पॉइंट पर करने का काम कर रहे हैं। जो और ये संभावना ये है कि जैसे ही हमारा लोकार्पण भव्य राम मंदिर का होगा, उसके बाद गुणात्मक रूप से लाखों की तादाद में वहाँ श्रद्धालुओं की संख्या बढ़ने वाली है।
मतलब सर ये माना जाए कि 24 से पहले जब मंदिर का लोकार्पण होगा उससे पहले चौमुखी विकास की जो बात सरकार ने कही थी वो पूरा कर लिया जाएगा अयोध्या में।
निश्चित रूप से उस समय तक विश्व की भव्यतम नगरियों में से एक अयोध्या को बनाने का प्रयास हो रहा है और तेज गति से चाहे कॉरिडोर बनाने का काम हो, चौड़ीकरण का काम हो, चाहे गेट बनाने का काम हो, अन्य अन्य परिक्रमा मार्गों को विकसित करने का काम हो, परिक्रमा मार्गों पर भी जन सुविधाओं के लिए पर्यटक सुविधाओं की स्थापना की बात हो, बिल्कुल भव्यता और दिव्यता के लिए कोई कोर कसर नहीं छोड़ी जाएगी।
सर आखिरी सवाल, दो सीटों पर उत्तर प्रदेश की दो विधानसभा सीटें रिक्त हैं, उन पर चुनाव का ऐलान कर दिया गया है। एक रामपुर की सीट है, एक पूरब की सीट है, इसको लेकर क्या तैयारियाँ पार्टी की?
देखिए, चाहे विधानसभा चुनाव हो, लोकसभा चुनाव हो, स्थानीय निकाय के चुनाव हो, सहकारिता के चुनाव हो, ग्राम पंचायतों के चुनाव हो, सारे चुनाव के लिए भारतीय जनता पार्टी और उसकी टीम, संगठन पूरी तरह चुनाव के लिए सदैव तैयार रहता है। हम किसी भी चुनाव के लिए पूरा मन बना के तैयार रहते हैं। हमारा पन्ना प्रमुख से लेकर राष्ट्रीय स्तर तक का पूरा संगठन है, इंफ्रास्ट्रक्चर है, एक एक जन जन तक पहुँचे और प्रदेश की जनता का आदरणीय योगी जी के प्रति, देश की जनता का आदरणीय मोदी के प्रति जो अपार सम्मान, सद्भाव और आशीर्वाद है, उसके बल पर हम सारे चुनाव लगातार जीतते आ रहे हैं। चौदह, सत्रह, उन्नीस, बाईस जीते हैं, चौबीस भी व्यापक सफलता के साथ जीतेंगे और ये उपचुनाव बीच में आएंगे, उन्हें भी जीतने का काम करेंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया सर बातचीत।
Thank you.
आप थे उत्तर प्रदेश सरकार में पर्यटन मंत्री जयवीर सिंह जी, जिनका साफ कहना है कि हम अयोध्या को विश्व स्तरीय पर्यटन नगरी बना लेंगे 2024 में जब मंदिर का लोकार्पण होगा उससे पहले ही, और इसी क्रम में आज Helicopter सेवा वहां शुरू कर दी गई है। लखनऊ से वीडियो जर्नलिस्ट अंकित के साथ अनूप त्रिपाठी, JK24x7 News.